फ्रेंड, हम बनाएंगे देसी room heater, क्योंकि अभी सर्दी का मौसम चल रहा है ना, तो इसलिए हम जुगाड़ करते हैं। हमने ऐसे ड्रिलिंग कर दिया। उसके बाद ये है डीसी फ़ैन। डीसी फ़ैन जितना हमको चाहिए उतना हम मार्किंग कर देते हैं पहले तो। तो आप देख सकते हो कि हमने ऐसे मार्किंग कर दिया और ये हिस्सा हमको कट करना है। तो हमारे पास तो ड्रिल है ही नहीं, इसलिए हमने ये यूज़ किया एक्सो ब्लेड। इससे हम कट कर देते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। पहले हमने मार्किंग कर दिया, उसके बाद ऐसे हम कट कर देते हैं। तो आप ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और उस पर हम ये हमने जो कोयल लाए मार्केट में से, वो कोयल एक सिरे से दूसरे सिरे पे जो हमने ड्रिलिंग किया हुआ है वहाँ हम पास करते हैं। आप देख सकते हो कि हमने कैसे किया है, ये इजी है। और एक चीज़ याद रखनी है कि हम जो कोयल एक दूसरी जगह पास कर दे तो एक कोयल दूसरी कोयल पे टच न करे, क्योंकि वहाँ पे दिक्कत आएगी। इतनी हीट पकड़ेगी, 230 वाट हम इनपुट देंगे तो वहाँ पे दिक्कत आ जाएगी। हमने ऐसे दूसरी जगह से हमने पास कर दिया और दोनों वहाँ से हमने निकाल दिए ऐसे दो। वहाँ पे हमको 230 वाट इनपुट करना है। और ये डीसी फ़ैन हमें पीछे लगा देते हैं जहाँ पे हमने कट किया था। यहाँ पे हमको 12 वाट इनपुट करना पड़ेगा। तो हमारे पास बैटरी नहीं है, इसलिए हमने यहाँ पे डीसी पावर सप्लाई मीटर यूज़ किया हुआ है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे हम वोल्टेज सेट कर देते 12 वाट, क्योंकि 12 वाट का डीसी फ़ैन है इसलिए। ओके, ये तो 12 वाट हमने सेट कर दिया, तो ये चालू हो गया फ़ैन। अभी हमने कोयल चालू नहीं की है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि फ़ैन चालू किया है। उसमें प्लस माइनस हमको ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि एयर उल्टी दिशा में फ्लो करेगी, इसलिए दिक्कत आएगी। तो हम ये चालू कर दिया 12 वाट का डीसी मीटर। यहाँ फ़ैन को हमने कनेक्ट कर दिया और ये फ़ैन चालू है। हम मैं आपको आगे का हिस्सा दिखाता हूँ। ये है आगे का हिस्सा, आप देख सकते हो। तो वहाँ से हमने दोनों केबल दिए और ये कोयल दिया, और हम ये फ़ैन को बंद कर देते हैं और उसके बाद चालू करते हैं। ये चालू किया हमने तो ये कोयल भी स्टार्ट हो गई और ये हीटिंग उतनी होगी कि room heater अच्छी तरह से वर्क करेगा। लेकिन यहाँ पे दिक्कत ये है कि हमने ये सब वायरिंग ओपन है, इसलिए दिक्कत आएगी छोटा बच्चे, और तो हम टेम्परेरी यूज़ कर सकते हैं इसको, ये सेफ्टी नहीं है, इसलिए हम अपने घर में ऐसी जगह पे नहीं यूज़ कर सकते जहाँ पे छोटे बच्चे रहते हैं।
फ्रेंड, ये था हमारा देशी जुगाड़ और आपका टाइम देने के लिए धन्यवाद। और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।